आज हम लोग Heart यानी कि हृदय के बारे में जानेंगे। इसके अंदर कौन-कौन सा पार्ट्स है और वो किस तरह से काम करता है। Heart हमारे सीने में बिल्कुल बीचों बीच होता है। बंद मुट्ठी के आकार का ये Heart दो लंग्स के बीच ठीक बीचों बीच होता है, लेकिन इसका निचला हिस्सा बाईं तरफ झुकी हुई होती है। यहां पर आप ध्यान दें, ये हम दाहिने बाएं इस तरीके से कहेंगे कि हम मान लेंगे कि हमारे सामने एक इंसान खड़ा है और वो हमारे तरफ मुंह करके खड़ा है और उसका Heart हम देख रहे हैं। तो ऑब्वियसली ये उसका लेफ्ट साइड होगा जो कि हमारा राइट साइड है, और ये उसका राइट साइड होगा। तो इस बात को आप थोड़ा ध्यान दें। ब्लड सर्कुलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है Heart. Heart पंप करता है और through, through arteries and veins वो ब्लड का सर्कुलेशन होता है। अब देखिए यहां पर क्या-क्या मेन क्या-क्या पार्ट है। इस Heart में ब्लड आता कहां से है? इस पाथ से ब्लड यहां पर अंदर घुसता है। यहां पर एक चैम्बर है। चलिए मैं सबसे पहले इन चैम्बर्स को लिख लेता हूं। सो यहां पर एक चैम्बर आपको दिखेगा और यहां पर एक चैम्बर आपको दिखेगा। यहां एक और चैम्बर है, यहां पर एक और चैम्बर है। मेनली Heart चार चैम्बर्स से बना हुआ है। ऊपर वाले जो चैम्बर्स हैं, इन चैम्बर्स को atrium कहा जाता है। तो यहां पर एक atrium और यहां पर दूसरा atrium. यहां पर जो atrium होगा ऑब्वियसली ये right atrium होगा, ये जो है ये right atrium होगा, और इस तरफ जो atrium है ये left atrium होगा। Atrium का प्लूरल फॉर्म atria होता है। अब यहां से ये जो नीचे वाला चैम्बर है, इस नीचे वाले चैम्बर को ventricle कहा जाता है। ये जो है ये ventricle है। ऑब्वियसली दो ventricles है तो इसे हम कहेंगे right ventricle, ये right ventricle हो गया, और यहां पर ये एक चैम्बर है, इसे हम लेफ्ट ventricle कहेंगे। ये हो गया लेफ्ट ventricle. तो चार मेन chambers है। अब देखिए ब्लड किस पाथ से पहुंचता है। बॉडी में जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, मतलब सेल में रेस्पिरेशन के बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, उस कार्बन डाइऑक्साइड को जो ब्लड अब्जॉर्ब करता है और वेन के थ्रू, वेन के थ्रू वो Heart में पहुंचता है। तो यहां पर वो वाला वेन है, इसे vena cava कहा जाता है। मेनली vena cava दो तरह का होता है, सुपीरियर vena cava और inferior vena cava. Superior vena cava body के अपर पार्ट से ब्लड को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को Heart तक पहुंचाता है, और इंफीरियर vena cava जो है ये नीचे से, निचले वाले पार्ट से ब्लड को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये Heart तक पहुंचाता है। तो ये हो गया vena cava. आप याद रखें दो तरह के vena cava होता है, एक तो सुपीरियर और इंफीरियर।
अब देखिए यहां से यहां से ब्लड सबसे पहले इस जगह तक पहुंचता है, right atrium तक पहुंचता है। उसके बाद ये right atrium से right ventricle तक पहुंचता है। अब right ventricle से होते हुए यहां से जो pulmonary artery है, pulmonary artery से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंच जाता है लंग्स तक। सो ये जो है ये pulmonary artery है, pulmonary pulmonary artery artery pulmonary artery. तो यहां से देखिए एक पाथ इधर एक तरफ लंग्स में जाता है और दूसरे इस पाथ से दूसरे लंग्स में जाता है। लंग्स में क्या होता है, वही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फिल्टर्ड होता है, वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाता है, लंग्स में चला जाता है और लंग्स से ऑक्सीजन अब्जॉर्ब्ड होता है। फिर वो जो ब्लड है जिसे हम कहते हैं प्यूरिफाइड ब्लड, या बेहतर शब्द में हम कहते हैं oxygenated blood, फिर वो oxygenated blood इस पाथ से, इस पाथ से यहां से वो अंदर आता है, atrium से ये अंदर आता है और फिर यहां से atrium होते हुए, left atrium होते हुए लेफ्ट ventricle तक पहुंचता है और लेफ्ट ventricle से होते हुए यहां से इस तरह से इस पाथ से ये चला जाता है। यहां पर इसे एओर्टा कहा जाता है, इसे एओर्टा कहा जाता है। एओर्टा से ये ब्लड जो है, oxygenated blood जो है पूरे बॉडी में फैलता है। एक बार हम इसके फंक्शन को थोड़ा डिटेल्स में देखेंगे, उससे पहले देखिए यहां पर इस ventricle में, right ventricle में क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। लेफ्ट ventricle में क्या है, oxygenated blood है। तो ये दोनों मिक्स ना हो जाए इसीलिए यहां पर एक थिक वॉल होता है जिसे कि सेप्टम कहा जाता है। यहां पर ये जो आप वॉल देख रहे हैं, ये वाला जो वॉल है इसे सेप्टम कहा जाता है, जो कि सेपरेट करता है right ventricle और लेफ्ट ventricle को। और और यहां पर आप देखिए सबसे पहले जैसे कि हम बात कर रहे थे vena cava तक यहां पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचता है। यहां पर सबसे पहले atrium जो है ये इन्फ्लेट कर जाता है, जिसके कारण कि यहां तक डीऑक्सीजनेटेड ब्लड vena cava से पहुंचता है। अब यहां पर इसका कॉन्ट्रैक्शन होता है, atrium का होता है कॉन्ट्रैक्शन। Atrium का कॉन्ट्रैक्शन होते साथ क्या होता है कि वो जो ब्लड है atrium से यहां से, यहां पर एक वाल्व होता है, यहां से tricuspid valve कहा जाता है, उस tricuspid valve से वो वाल्व खुल जाता है ऑब्वियसली। Tricuspid valve से वो right ventricle तक पहुंचता है। तो मैं यहां पर लिख दूं, यहां पर जो एक वाल्व है जो कि ऑब्वियसली वाल्व है मतलब एक ही तरफ खुलेगा, ब्लड को एक ही तरफ जाने देगा, मतलब ऐसा नहीं होगा कि कभी ventricle से blood atrium में चला जाए, ऐसा नहीं होता। हमेशा ब्लड जो है atrium से ventricle में आता है। तो फिर यहां पर ये जो वाल्व है इसे tricuspid valve कहा जाता है, tricuspid tricuspid valve. ये इन्फ्लेट करता है, ये जो right ventricle है ये इन्फ्लेट करता है, मतलब फैल जाता है और atrium सिकुड़ता है, जिसके कारण कि atrium से ये blood ventricle तक पहुंचता है। उसके बाद यहां से, यहां से फिर ventricle सिकुड़ने लगता है। जब ventricle सिकुड़ेगा उस समय चूंकि यहां पर tricuspid valve है तो ये blood atrium तक नहीं जा सकता है, बल्कि यहां इसके साथ pulmonary artery का जो है लिंकेज है, यहां से ये blood का पाथ मिलता है, ये pulmonary artery होके ये blood बाहर निकल जाता है। इस तरह से ये pulmonary artery होके बाहर निकलता है। सो, ये डीऑक्सीजनेटेड blood pulmonary artery होके लंग्स तक पहुंचता है। फिर लंग्स में फिल्टर होता है, लंग्स में फिल्टर होने के बाद ये left atrium तक पहुंचता है। तो मैं यहां पर थोड़ा सा लिख दूं कि यहां पर oxygenated blood, ये oxygenated blood, oxygenated blood आता है, blood from lungs, from lungs through, through इस पाथ से ये आता है, left atrium तक पहुंचता है। और यहां पर मैं लिख दूं vena cava के थ्रू right atrium में डीऑक्सीजनेटेड blood आता है, deoxygenated, deoxygenated blood from body, from body के अलग-अलग पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड blood यहां तक पहुंचता है। अब देखिए लंग से आया, ये left atrium में आता है। Left atrium में कब आता है? जब ये left atrium जो है ये इन्फ्लेट करता है, फैल जाता है, उस समय ये blood यहां पर भर जाता है। फिर left atrium जो है ये कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है इस तरह से। इसके बाद left atrium contract करता है और यहां पर एक वाल्व है जिसे कि माइट्रल वाल्व कहा जाता है। इस वाल्व के थ्रू oxygenated blood जो है इस ventricle तक, लेफ्ट ventricle तक पहुंचता है। This is mitral, mitral valve. इस माइट्रल वाल्व के माध्यम से, इसके थ्रू ये जो oxygenated blood है ये ventricle तक पहुंचता है, लेफ्ट ventricle तक इस तरह से ये पहुंच गया। और इस दौरान, इस दौरान ये जो लेफ्ट ventricle जो है ये इन्फ्लेट करता है और atrium, left atrium जो है ये कॉन्ट्रैक्ट करता है। उसके बाद क्या होता है कि ये लेफ्ट ventricle जो है ये कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है। इसके बाद लेफ्ट ventricle इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट करता है और चूंकि यहाँ पर atrium और ventricle के बीच यहाँ पर माइट्रल वाल्व है, जिसके कारण कि blood जो है oxygenated blood left ventricle से वापस left atrium तक नहीं पहुंच पाता, बल्कि ये दूसरा पाथ फॉलो करता है। यहाँ पर, यहाँ पर एओर्टा होके ये यहाँ से blood पूरे बॉडी में चला जाता है। एओर्टा में आगे अलग-अलग पाथ्स है, उन पाथ से बॉडी के अलग-अलग हिस्से में पहुंचता है। यहां पर मैं आपको बता दूं, यहां भी एक वाल्व होता है, इस जगह पे एक वाल्व है, इस जगह पे एक वाल्व है, pulmonary artery और right ventricle के बीच एक वाल्व है, जिस वाल्व को pulmonary valve कहा जाता है। सो यहां पर है pulmonary valve, pulmonary Pulmonary valve. और यहां पर भी एक वाल्व है, इस जगह पे एक वाल्व है जिसे कि एओर्टिक वाल्व कहा जाता है। ये भी, यहाँ भी एक वाल्व है ताकि जो ब्लड है ये ब्लड लेफ्ट ventricle से एओर्टा में जाए, एओर्टा से लेफ्ट ventricle में वापस ना आए। और pulmonary valve का काम यही है कि pulmonary artery से ब्लड जो है वापस ventricle में ना आ जाए, right ventricle में। ये हमेशा right ventricle से ही ये pulmonary artery तक पहुंचता है। तो यहाँ पर जो वाल्व है इसे एओर्टिक वाल्व कहा जाता है, इसे एओर्टिक वाल्व कहा जाता है। तो इस तरह से मेनली जो है heart का फंक्शनिंग होता है। बहुत सारे वेन्स और आर्टरीज है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, हमेशा याद रखें बाय डेफिनेशन वेन और आर्टरी का जो डेफिनेशन है, बाय डेफिनेशन ये कहता है कि जो heart तक ब्लड को पहुंच, पहुंचाता है वो होता है वेन, और जो heart से ब्लड ले जाता है वो होता है आर्टरी। यहां पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज आपको मिलेगा कि हमें हमेशा लगता है, हम और भी तरह के डेफिनेशन या उसका प्रॉपर्टी जब पढ़ते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि आर्टरी में हमेशा oxygenated blood होता है और वेन में हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन आपको pulmonary artery में मिलेगा। Pulmonary artery में आपको क्या मिलता है? Pulmonary artery में आपको, इसका नाम आर्टरी है क्योंकि heart से ब्लड जा रहा है, लेकिन यहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है क्योंकि यहाँ से जो heart है, heart से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड उस दौरान बाहर तो निकल रहा है लेकिन वो डीऑक्सीजनेटेड है, वो लंग्स तक पहुंच रहा है। सो ये एक एक्सेप्शन है, ये आप याद रखें कि pulmonary artery में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, भले ही उसका नाम आर्टरी ही क्यों ना हो, फिर भी उसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। उसी तरह से अगर आप देखें तो एक pulmonary vein भी होता है। आपको इस जगह पे एक pulmonary vein मिलेगा। अगर आप इसको एक्सटेंड करें तो जिस पाथ से, जिस पाथ से left atrium में लंग्स से ब्लड आ रहा है, oxygenated blood आ रहा है, ऑब्वियसली लंग्स तो इसके साथ रिलेटेड वर्ड जो है पल्मोनरी है, सो पल्मोनरी है। इस केस में चूंकि heart में ये आ रहा है तो इसे pulmonary vein कहा जाता है, ये pulmonary vein. तो ये भी एक एक्सेप्शन है। Pulmonary vein एक ऐसा वेन है जिसमें कि oxygenated blood रहता है। तो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ये जो life processes चैप्टर है स्टैंडर्ड 10th के लिए, इस चैप्टर के सारे वीडियोस का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।